घोड़े बहुत ही शानदार जानवर होते हैं। ये न सिर्फ दिखने में खूबसूरत होते हैं बल्कि बहुत तेज और फुर्तीले भी होते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि घोड़े दिन भर में इतनी ऊर्जा खर्च करते हैं, फिर भी वे लेटते या सोते या आराम नहीं करते। अश्व शक्ति की अवधारणा भी घोड़े की ताकत और प्राकृतिक संरचना को देखते हुए पैदा हुई है। दुनिया भर में घोड़ों की कई प्रजातियां पाई जाती हैं, लेकिन घोड़े के बारे में एक बात आपने जरूर नोटिस की होगी कि घोड़े हमेशा खड़े ही रहते हैं और यह भी देखा होगा कि उन्हें नींद भी नहीं आती है। तो चलिए इस video में हम जानेंगे घोड़े से जुड़ी वो बातें जो अक्सर चर्चा में रहती हैं, जैसे घोड़ा कभी लेटता क्यों नहीं है, क्या घोड़ा कभी सोता है, अगर घोड़ा सोता है तो कितने समय के लिए, घोड़ा हमेशा खड़ा क्यों रहता है। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। घोड़े की आंखें धरती पर निवास करने वाले सभी स्तनधारियों में सबसे बड़ी होती हैं। घोड़े अपने जन्म के कुछ घंटों बाद ही दौड़ने लगते हैं। जब घोड़े आपको हंसने की मुद्रा में दिखाई देते हैं तो इसका मतलब वो विशेष नाक तकनीक का इस्तेमाल करते हैं कि गंध अच्छी है या बुरी। एक समय में लोग सोचते थे कि घोड़े कलर ब्लाइंड होते हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो बैंगनी एवं हल्के नीले रंग को पीले और हरे रंग से ज़्यादा पहचानते हैं। घोड़े के दांत उनके सिर में उनके मस्तिष्क से अधिक स्थान लेता है। आप नर और मादा घोड़े में पहचान उनके दांतों की संख्या के आधार पर भी कर सकते हैं, क्योंकि नर घोड़े में 40 जबकि मादा घोड़े में 36 दांत होते हैं। घोड़े के खुर उसकी प्रोटीन से बने होते हैं, जिससे इंसान के नाखून और बाल बने होते हैं। घोड़ा प्रायः सभी स्थानों पर पाया जाता है, फिर भी अरबी घोड़े सुंदरता में और इंग्लिश घोड़े मजबूती में प्रसिद्ध माने जाते हैं। कई स्थानों पर घोड़े का कद छोटा होता है, इसे टट्टू कहते हैं। घोड़े की गर्दन पर लंबे बाल होते हैं और पूंछ गुच्छेदार खुरों तक लटकी होती है, जबकि कई इसे छोटा भी कर देते हैं। Horse बॉक्स का आविष्कार यूनाइटेड किंगडम के एक व्यक्ति लॉर्ड जॉर्ज ने इसलिए किया था ताकि वो उसके छह घोड़ों को एक रेस ट्रैक से दूसरे तक आसानी से पहुंचा सके। 19वीं शताब्दी का ओल्ड बिली नामक घोड़ा बासठ वर्ष तक जीवित रहा था। घोड़े के खुर गाय के समान फटे हुए नहीं होते, इनके नीचे लोहे की नाल जड़ देते हैं ताकि इन्हें कहीं चोट न आ जाए। घोड़े की पीठ की बनावट ऐसी होती है जिससे कि सवार को बैठने में कोई असुविधा नहीं होती। इनका शरीर सुडौल एवं बलिष्ठ होता है। सन अठारह सौ सड़सठ से लेकर 1920 तक लगभग 2 करोड़ घोड़ों को मारा जा चुका है। घोड़े की अधिकतम नापी गई गति अट्ठासी किलोमीटर प्रति घंटा है, जबकि औसतन 44 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वो दौड़ सकते हैं। घोड़े अपने कानों, आंखों और नथनों की मदद से अपने भाव व्यक्त करते हैं। वे चेहरे के भावों से भी अपनी भावना प्रकट करते हैं। घोड़े की औसत आयु 30 से 40 वर्ष होती है। घोड़ा मांसाहारी नहीं है, मांस के अलावा प्रायः सभी पदार्थ खा सकता है और घास तो इसका मुख्य भोजन है।
पालतू घोड़ों को अधिक बलवान बनाने के लिए चना और मलीदा आदि खिलाते हैं। जंगली घोड़े दक्षिणी अमेरिका में पाए जाते हैं। लोग उन्हें पकड़कर शिक्षित करते हैं। शिक्षित होकर ये इतना सज जाते हैं कि उनसे दुस्साध्य और विस्मयजनक कार्य करने लगते हैं। कुछ जानवर तो दिन में भी एक नींद पूरी कर लेते हैं, लेकिन क्या आपने कभी घोड़े को दिन या रात में लेटे हुए देखा है? क्या आपने सोचा है कि वह अन्य जानवरों की तरह बैठकर आराम क्यों नहीं करता? जैसे हम इंसान दिन भर काम करते हैं और रात को आराम करते हैं, वैसे ही घोड़े भी आराम करते हैं, लेकिन घोड़े आराम भी खड़े रहकर ही करते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि घोड़े कभी सोते नहीं हैं। दुनिया के सभी पशु पक्षी और जानवर अपनी आवश्यकता के हिसाब से अपनी नींद तय करते हैं। जी हाँ दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, जानवर आमतौर पर रात में आराम के लिए बैठकर या लेटकर अच्छी नींद लेते हैं, लेकिन घोड़े बहुत कम समय के लिए ही आराम करते हैं, वह भी खड़े होकर। अगर हम बात करें कि घोड़ा 24 घंटे में कितना समय आराम करता है, तो वह केवल 30 से 40 मिनट ही आराम करता है, क्योंकि उसे इससे ज़्यादा नींद की जरूरत नहीं होती है। आपको बता दें कि घोड़ा एक बहुत ही ऊर्जावान और शक्तिशाली जानवर है। इस ऊर्जा के कारण उसे निश्चित रूप से बहुत कम नींद की जरूरत होती है। घोड़े खड़े रहते हुए दिन भर में कई बार छोटी-छोटी नींद की झपकी लेते हैं, जिससे उन्हें हर समय सतर्क और सजग रहने में मदद मिलती है। प्रकृति ने उनके पैरों की मांसपेशियों और उनके शरीर के आकार की रचना को ऐसा बनाया है कि वे बिना गिरे अपनी नींद पूरी कर लेते हैं। घोड़े के हमेशा खड़े रहने के पीछे यही कारण होता है। घोड़ा हमेशा तैयार स्थिति में रहता है। देखा जाए तो घोड़े की टांगें बिल्कुल चारपाई की तरह होती हैं। वे बहुत टाइट होते हैं जो हर हाल में उसकी मदद करते हैं और जब घोड़ा सोता है तो उसे गिरने नहीं देते हैं। अब हमारे मन में यह सवाल उठता है कि हमें कैसे पता चलेगा कि घोड़ा आराम कर रहा है। दरअसल जब घोड़ा थका हुआ महसूस करता है तो वह अपने चार पैरों में से एक पैर को थोड़ा ऊपर उठा लेता था, फिर इसी तरह एक एक पैर को आराम देकर घोड़ा अपनी थकान दूर करता है। इसीलिए अगर आपको एक पैर ऊपर उठाए घोड़ा दिखाई दे तो उसे परेशान न करें, क्योंकि वह उस समय आराम कर रहा होता है। क्या आपने कभी किसी घोड़े को किसी अन्य जानवर की तरह बैठे हुए देखा है? दोस्तों, अब ऐसा भी नहीं है कि घोड़ा कभी बैठता नहीं है, लेकिन घोड़ा तभी बैठता है जब वह बीमार हो या बहुत कमजोर हो, तभी वह कुछ समय के लिए बैठता है। इसीलिए यह माना जाता है कि जब तक घोड़ा खड़ा रहता है तो उसे घोड़े के स्वास्थ्य से जोड़कर देखा जा सकता है। क्या होगा अगर हम घोड़े को जबरदस्ती बैठा दें तो? अगर हम किसी तरह घोड़े को जबरदस्ती बैठा दें तो घोड़े के शरीर का पूरा भार उसके गर्दन और पेट के मध्य के भाग पर आ जाता है, जो उसके श्वसन तंत्र पर दबाव डालता है, जिससे घोड़े को श्वास लेने में कठिनाई होती है और हवा ठीक तरह से उसके फेफड़ों तक नहीं पहुंच पाती, जिससे घोड़े का दम घुटने लगता है। यदि वह अधिक देर तक लेटा रहा तो उसकी मृत्यु भी हो सकती है। यह प्रकृति की रचना है जिसके कारण घोड़ा हमेशा खड़ा रहता है और यही कारण है कि घोड़े का खड़ा रहना ही उसके स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। तो दोस्तों, आप लोगों के video कैसा लगा? पसंद आए तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल facts creator ji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें।